हेलो फ्रेंड्स, Mathematics की एक और class लेकर हम हाजिर हैं। जी हाँ, आज से हम Profit and Loss यानी कि लाभ एवं हानि शुरू किए हैं। Profit and Loss का ऐसा तरीका हम कराएँगे, इतने सारे प्रश्न कराएँगे कि जिससे कि आप बहुत आसान भाषा में बहुत कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा सवाल कर पाएँगे परीक्षा हॉल में। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो Profit and Loss का जो हम यहाँ पे छः सवाल लिखे हैं, उसके बाद हम फिर से लेके आएँगे। मतलब कई सवाल हम प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा कराएँगे और हर तरीके का एक एक दो दो सवाल कराएँगे, जिससे कि परीक्षा में उससे संबंधित कोई भी प्रश्न बने और आपका गलत ना हो। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर एक से। सभी का हम सॉल्यूशन आपको देंगे यहाँ पे। तो पहला प्रश्न क्या कह रहा है, एक दुकानदार 2500 में मशीन खरीदता है, 500 रुपये मरम्मत करवाता है। यानी कि एक दुकानदार है, वो क्या कर रहा है कि 2500 में वो क्या कर रहा है, मशीन परचेज कर रहा है, ठीक है। 500 क्या कर रहा है उसने, वो क्या कर रहा है, रिपेयर में लगा रहा है। यानी कि इस मशीन की कीमत कितना हो गई, 3000 हो गई, 3000 हो गई, ठीक है। 2000 में वह बेच देता है, यानी कि मशीन उसने कितने में खरीदी, 3000 में, यानी कि इसका जो कॉस्ट प्राइस हो गई, कॉस्ट प्राइस कितना हो गई, 3000 हो गई। अब वो 2000 में सेलिंग प्राइस कितना हो रही उसकी, सेलिंग प्राइस उसकी 2000 हो रही है, यानी कि 3000 रुपये में उसे कितने का लॉस हो रहा है, 1000, यानी कि 1000 का हानि उसे हो रहा है, 1000 का लॉस हो रहा है। अभी 1000 का लॉस कितने में हो रहा है भाई, उसने कितना लगाया है, 3000 लगाया है, तो 3000 में ही तो 1000 का लॉस होगा कि 2000 में होगा जितने बेचा है, नहीं, जितना उसने टोटल खर्चा किया है उसमें लॉस होगा उसका टोटल, जितना उसने जितने कम में बेचा है। तो ये देखिए सिंपल सा सवाल है, आपको कह रहा है कि 1000 की हानि हुई है, कितने में हुई है, 3000 में हुई है। आप समझ गए, 1000 की हानि हुई है, 3000 में हुई है। इसका क्या पूछा है आपसे, प्रतिशत ज्ञात करना है, लाभ या हानि प्रतिशत। प्रतिशत ज्ञात करने के लिए आपको एक चीज़ पता होगी कि आप 100 से क्या करते हैं, गुणा कर देते हैं, तो आप आपका आसानी से आ सकता है। तो यहाँ पे हम ये सारे इसको काट देते हैं, एक तिक्के तीन, यानी कि 3 आएगा, और जब 3 से 100 का भाग, भाग देंगे आप तो ये कितना हो जाएगा, 33.33% आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसे आप 33 सही 1/3 भी लिख सकते हैं।
दोनों आपका हो सकता है। तो ये आपका पहला सवाल रहा। कितना जो सवाल है कितना आपको फंसा रहा है, लेकिन है बहुत सरल तरीके से आप इसको आसानी से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। पच्चीस सौ रुपये इन्होंने ख़रीदा, ठीक है, मशीन खरीदी, पाँच सौ रुपये इन्होंने क्या किया कि उसमें पैसा लगाया, यानी कि उसमें उन्होंने पैसा लगाया। उसके बाद इन्होंने क्या किया कि तीन हज़ार रुपये इन्होंने क्या किया कि तीन हज़ार पे उन्होंने क्या किया कि बेच दिया, ठीक है, सॉरी तीन हज़ार रुपये इनकी कुल लागत हुई और दो हज़ार पे इन्होंने क्या किया, बेचा। एक हज़ार की हानि हुई, कितने में हुई, तीन हज़ार पे हुई। आप सौ से गुणा कर देंगे आपका प्रतिशत निकल जाए। कितना आसान तरीके से आप इन सवालों को कर पाएंगे ये हम आपको आगे भी बताएंगे इसी तरह के सवाल, और इससे कठिन कठिन सब जब सवाल आएंगे आपके सामने तो आप चुटकियों में इसी तरह सॉल्व करेंगे। ये मुँहजबानी भी बहुत आसानी से हो सकता है। पंद्रह पाँच पच्चीस पाँच तीन हज़ार की लागत, दो हज़ार बेचा, एक हज़ार का नुकसान, एक बटे तीन बराबर तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। सिंपल सा आंसर आपको मुँहजबानी। अब इसको प्रैक्टिस आप करेंगे तो मुंह पे आपको इसको बिना सवा बिना पेन कलम उठाए इसको आप कर सकते हैं। अगला सवाल है आपका, एक दुकानदार बारह हज़ार में एक कूलर खरीदता है, ठीक है, हम दूसरे सवाल को देख रहे हैं। बारह हज़ार में क्या करता है, कूलर क्या करता है, परचेज करता है। तीन हज़ार रुपये मरम्मत करवाता है हमने, ठीक है, तीन हज़ार रुपये इन्होंने क्या कराया, रिपेयरिंग कराई। बारह हज़ार पर इन्होंने ख़रीदा, तीन हज़ार रुपये रिपेयरिंग कराई, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये इन्होंने इस पर क्या किया, खर्चा किया। अब कह रहा है कि बीस हज़ार में बेच देते हैं, लाभ हानि प्रतिशत बताइए, यानी कि पंद्रह हज़ार का इन्होंने ख़रीदा, क्या किया कि बीस हज़ार पे इन्होंने बेचा, बीस हज़ार, यानी कि इन्होंने ख़रीदा पंद्रह हज़ार में, यानी कि लागत पंद्रह हज़ार लगाई और बीस हज़ार बेच रहे हैं, यानी कि पाँच हज़ार रुपये इनको कितना फ़ायदा हो रहा है, क्या हो रहा है, पाँच हज़ार रुपये इनको फ़ायदा हो रहा है, ठीक है, ये माइनस में है, ठीक है। अब ये इनका तीन में से दो गए तो ये एक हज़ार रुपये इनका क्या हो जाएगा, ये माइनस में हो जाएगा, ये पाँच हज़ार रुपये हो जाएगा, ठीक है। पाँच हज़ार का इनको फ़ायदा हो रहा है, कितने में फ़ायदा हो रहा है, पंद्रह हज़ार में। भाई इन्होंने लागत कितना लगाई, पंद्रह हज़ार ही तो लगाई है, तो यही तो सवाल कर रहा है, पंद्रह हज़ार रुपये इन्होंने लगाया है लागत, तो किसके सापेक्ष, पाँच हज़ार इन्होंने पंद्रह हज़ार के सापेक्ष कमाया। पाँच ताई पंद्रह, फिर से वही कहानी है, यानी कि हमें प्रतिशत में ज्ञात करना है तो इसको सौ कर दीजिएगा। पाँच ताई पंद्रह, फिर तीन, यहाँ पे तीन जाएगा और फिर तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, या इसे आप तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत भी लिख सकते हैं। यही आपका उत्तर। कितना आराम से आप सवालों को कर रहे हैं, परीक्षा हाल में आप इससे भी आसान तरीके से करेंगे। अब हम मुँह जवानी आपको बता देते हैं। बारह हज़ार रुपये कह रहा है इन्होंने लागत लगाई, तीन हज़ार रुपये मरम्मत का किया, यानी कि टोटल खर्चा इन्होंने बारह तीन पंद्रह किया, बीस हज़ार का ये बेच रहे हैं।
पंद्रह हज़ार लागत लगाई, बीस हज़ार का ये बेच रहे हैं, यानी कि पाँच हज़ार रुपये पंद्रह हज़ार लगा के कमा रहे, पंद्रह हज़ार लगा के ये पाँच हज़ार कमा रहे हैं। पाँच बटे पंद्रह कितना हो जाएगा, एक बटा तीन। हमें एक बटा तीन की वैल्यू पता है तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, इसलिए इनको तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत का फ़ायदा हो रहा है। सिंपल सा सवाल है, मुँहजबानी सवाल है, हम आपको समझा रहे हैं, आपको शुरू में प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बाद में ये सारे सवाल आपके मुँहजबानी होंगे। चलते हैं एक और सवाल की ओर। एक दुकानदार छः हज़ार रुपये का एक टीवी खरीदता है। छः हज़ार रुपये इन्होंने क्या किया, एक टीवी खरीदा, परचेज किया इन्होंने एक टीवी। एक हज़ार रुपये फिर इन्होंने बनवाना उसको, यानी कि टोटल इन्होंने सेवन थाउजेंड खर्चा कर दिया। कह रहा है कि बीस प्रतिशत पे लाभ है, बेच, बीस प्रतिशत के लाभ पर बेच देता है, विक्रय मूल्य बताइए। सात हज़ार रुपये इनकी क्या हो गई, टोटल कॉस्ट प्राइस हो गई, यानी कि लागत जितना इनको सात हज़ार थी। अब कह रहे हैं कि बीस प्रतिशत पे इन्होंने बेच देता, इसका आप बीस प्रतिशत निकाल लेंगे तो आप बीस प्रतिशत निकाल लेंगे और इस पर जोड़ लेंगे, या तो आप ये करिए कि सात हज़ार रुपये इन्होंने लागत लगाई है और इस सात हज़ार का एक सौ बीस प्रतिशत पे बेचते हैं ये, भाई बीस प्रतिशत का लाभ लेंगे, एक सौ बीस बटा सौ, ये हो गया आपका बारह सते चौरासी, आठ हज़ार चार सौ में ये क्या करते हैं, बेच देते हैं। इनका ये हो गया सेलिंग प्राइस हो गया, यही उत्तर हो जाएगा, यानी कि चौदह सौ का इन्हें फ़ायदा मिला और विक्रय मूल्य इनका चौरासी रुपये, चौरासी सौ हुआ, चौदह सौ रुपये इनको फ़ायदा हुआ, लाभ। ये सवाल में दोनों पूछ सकता है, लाभ कितना हुआ भैया, चौरासी सौ में जब आप सात हज़ार घटाएंगे तो चौदह सौ का लाभ हो जाएगा, बीस प्रतिशत बारह सते चौरासी, आपका चौरासी सौ रुपये इनकी टोटल सेलिंग प्राइस हो गई। अब चाहे इस प्रकार से भी आप जोड़ सकते हैं, अगर इसका केवल बीस निकालेंगे चौदह आएगा, इसमें से सात में से चौदह जोड़ेंगे तो चौरासी आएगा आपका आंसर। बहुत आसान तरीके से आप निकाल सकते हैं। फिर से मुँह जवानी हम बता दें, छः एक सात, सात हज़ार इनकी लागत है, बीस परसेंट का लाभ, बारह सते चौरासी, यानी कि यही कितना हो जाएगा, सॉरी सात बारह सते चौरासी, हाँ तो कितना हो जाएगा बारह सते चौरासी, या इसका आप बीस प्रतिशत निकालना चाहें तो सात दुनाई चौदह, सत्तर चौदह कितना हो जाएगा चौरासी। दोनों तरीके से आप निकाल सकते हैं इसको मुँहजबानी रूप से। चलते हैं हम चौथे प्रश्न की ओर, जो कि आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है। कह रहा है कि अस्सी रुपये में एक दुकानदार पेन बेचता है, ठीक है, अस्सी रुपये में इनको सेलिंग प्राइस है इनकी, बेचता है, ठीक है।
आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि जितना लाभ होता है इनको अस्सी रुपये बेचने पे जितना लाभ होता है, कह रहा है कि छियानवे रुपये बेचने पे तीन गुना का लाभ हो जाता है, क्रय मूल्य बताइए। सवाल को ध्यान से पढ़िएगा, सवाल अगर आप नहीं पढ़ पा रहे हैं तो समझ पा रहे हैं तो आपकी गलती बहुत बड़ी होगी। कह रहा है कि अस्सी रुपये में पेन बेचता है, जितना इसे लाभ होता है अस्सी रुपये में छियानवे रुपये में बेचने पे तीन गुना लाभ होता है। अस्सी रुपये में बेचे हैं इन्होंने, छियानवे पे रुपये में जब ये बेचते हैं तो इनको कितना होता है, छियानवे, यानी कि सोलह रुपये में इनका तीन गुना लाभ होता है। यानी कि जब अस्सी में बेचते थे तो भी लाभ होता होगा इनको, तो वन के कितना लाभ होता था इनको, कितने में वन के लाभ होता था, ठीक है। अस्सी में जब बेचते हैं छियानवे, तीन गुना का मतलब अब इनको कितना का लाभ हो रहा है कि दो गुना अधिक का लाभ हो रहा है, तो ये दोनों का गैप कितना हो जाएगा, तीन गुना का मतलब एक गुना इसमें लाभ हो रहा है और दोनों को गैप में कितना हो रहा है, टू के इनको लाभ हो रहा है, ठीक है, टू के। अब क्या हो जाएगा आपका टू के बराबर सोलह, तो आप यहाँ पे के बराबर निकाल सकते हैं सोलह बटा दो बराबर आठ, आठ रुपये, ठीक है, यानी कि के बराबर आठ। अब इनका जो प्राइस, सेलिंग प्राइस है कितना है, अस्सी रुपये में इनका आठ रुपये, यानी कि वन के इनका क्या है, प्रॉफिट जुड़ा है, वन के इनका प्रॉफिट जुड़ा है। और वन के बराबर हम जानते हैं कितना होता है, वन के बराबर इनका के बराबर होता है, आपको पता है कि आठ होता है क्योंकि ये आठ आया है, तो अस्सी में से इनको क्या है कि इसमें जुड़ा है तो हम घटा देंगे, तो अस्सी में से आठ जाएगा तो इनका बहत्तर आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि इनका जो क्रय मूल्य है वो बहत्तर रुपये है। इसमें से तीन गुना आप आठ त्रिक का चौबीस आप करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा छियानवे, और आठ जोड़ देंगे तो अस्सी, वन के का प्रॉफिट होगा। यानी कि दोनों तरीके से आप इस सवाल को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। चलिए हम प्रश्न नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है एक सौ बीस रुपये में एक किताब बेचने पर जितना लाभ होता है एक सौ बत्तीस रुपये पर बेचने पे चार गुना होता है। यानी कि 120 पे भी इनको लाभ हो रहा है तो 120 पे वन के का इनको लाभ हो रहा होगा, 132 पे कितना थ्री के इनका थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए कह रहा है। तो फिर से हम कह रहे हैं कि इनका सेलिंग प्राइस जो है 120 है, ठीक है। 132 पे जब ये बेच रहे हैं तो इनको कितने का फोर के, यानी कि वन के ये, तो टोटल अंतर कितने का हो जाएगा थ्री के। एक घटा दीजिए जितना अगर इधर लाभ हो रहा है, जितने का 120 का बेच रहे हैं तो उनको लाभ हो रहा है, अगर यहाँ पे लाभ लिखा है तो एक के आप घटा दीजिए जितना वहाँ पे मल्टीप्लाई है। थ्री के बराबर इनको कितने का हो रहा है, बारह रुपये का लाभ हो रहा है, एक सौ बीस बत्तीस, तो के बराबर इनको कितना हो जाएगा चार, के बराबर चार, तो इनका जो है कॉस्ट प्राइस ज्ञात करना है। तो भैया एक सौ बीस, एक सौ बीस में से आप के घटाएंगे यानी कि चार, तो एक सौ सोलह रुपये इनका क्या हो जाएगा, जो क्रय मूल्य हो जाएगा, यानी कि परचेज प्राइस हो जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपका सवाल रहा है। अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, और हमारा ये छठवां सवाल आपकी स्क्रीन पे है, इसको हम देख लेते हैं। आपको कह रहा है कि नौ सौ रुपये में एक फ़ोन बेचने पर जितने की हानि होती है, बारह सौ में बेचने पर उतने का लाभ होता है। सवाल अब पलट गया है, अभी तक जितने का लाभ हो रहा था उसके चार गुना लाभ होने पे कि आपको ज्ञान है। अब कह रहा है कि नौ सौ बेचने पे जितने की हानि होती है, बारह सौ बेचने पे उतने का ही लाभ हो रहा है। सवाल को समझिएगा। आप देखिए यहाँ पे बारह सौ बेचने पर जितने का लाभ हो रहा है, नौ सौ बेचने पे उतने की हानि हो रही है। सवाल यही कह रहा है, यानी कि एक के हा, वन के हानि का और वन के लाभ का, ठीक, यहाँ पे टू के हो जाएगा। समझ रहे हैं ना आपको? कह रहा है कि 900 बेचने पर जितने की हानि होती है, 1200 बेचने पर उतने का लाभ होता है, यानी कि वन के हानि का और वन के लाभ का, यानी कि टू के, और टू के बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ हो रहा है। तो के बराबर कितना हो जाएगा इनका, एक सौ पचास, ठीक है, एक सौ पचास। अब नौ सौ पे इनको हानि हो रही है तो आप एक सौ पचास जोड़ देंगे तो एक हज़ार पचास में ना इनको लाभ होगा ना इनको हानि होगी, यानी कि एक हज़ार पचास रुपये इनका कॉस्ट प्राइस है, लागत मूल्य है, और बारह सौ में इनको लाभ, यानी कि इनका क्रय मूल्य कितना है, एक हज़ार पचास रुपये। आंसर। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। इन्हीं तरह के सवाल है, लेकिन वहाँ पे अभी तक प्लस में होता था, अब यहाँ पे माइनस में है। ये सारे सवाल जो है महत्वपूर्ण हमने देखे, एक लाइन में सारे सवाल किए हैं, सभी के सवाल का उत्तर हमने एक लाइन पे दिया है। तो ये आपके सवाल हैं। यहाँ पे हम देखेंगे कि कुछ और सवाल अभी आपके स्क्रीन पे आएंगे, इसको हम देखेंगे। तो इन सारे सवाल, जितने भी सवाल थे, आप सारे को मुँह जवानी कर सकते हैं बिना पेन कलम उठाए, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। यदि आप प्रैक्टिस करेंगे, हम आपको अधिक से अधिक प्रश्नों के प्रैक्टिस भी कराएंगे। तो ये रही आपका, आपका कुछ प्रश्न। चलिए हम कुछ और प्रश्न यहाँ पे देख लेते हैं, इसको रफ करके आपको हम नोट करके लाते हैं।
हम आपके लिए कुछ प्रश्न और प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ रहे हैं, उसको आप देखिए। तो हम आगे बढ़ते हैं इसी में और देखते हैं कुछ नए प्रकार के सवाल जो कि और बन रहे हैं हमारे Profit and Loss से। और ये हम पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट देख रहे हैं एक एक सवाल का, उसके बाद हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगे किस प्रकार के सवाल हैं हमारा देखते हैं। यहाँ सवाल नंबर पाँच तक हमने कर लिया था, सवाल नंबर छः से हम शुरुआत करते हैं। सवाल छः क्या करें, पंद्रह सौ रुपये में एक पैंट बेचने पे हानि होती है। पंद्रह सौ रुपये का एक पैंट ये कह रहे हैं कि बेचने पर क्या होता है कि लॉस होता है, ठीक है। दो हज़ार बेचने पे चार गुने का लाभ होता है, क्रय मूल्य बताइए। अभी तक हम क्या करते थे कि पंद्रह सौ रुपये में बेचने पे जितने का लाभ होता है, दो हज़ार बेचने पे चार, चार गुना का लाभ हो रहा है। लेकिन अब यहाँ पे सवाल बदल गया। सवाल को आपको समझना होगा, सवाल की प्रकृति को। जैसा कि आप लाभ पे जो है निकाल रहे थे वैसे ही हानि पे कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा, हानि पे अलग कॉन्सेप्ट लगेगा। अब कह रहा है कि पंद्रह सौ में बेचने पे कितने की हानि होती है, बेचने पे हानि होती है, और दो हज़ार बेचने पे क्या होता है कि ये चार गुना का लाभ होता है। तो हानि का भी यहाँ पे रेशियो होगा। अभी तक लाभ में लाभ जुड़ रहा था, यानी कि एक गुना लाभ हो रहा था, उस तीन गुना हो रहा था, तो उसका गैप जो है दो गुना हो जा रहा था। अब क्या होगा कि यहाँ हानि भी एक गुना होगी, जो क्रय मूल्य होगा उससे कम वाली हानि होगी, और उससे फ़ायदा के लिए यहाँ पे दो का रेशियो बन जाएगा। फ़ायदे तक, कमी से फ़ायदे तक पहुँचने के लिए आपको दो का रेशियो यहाँ पे पहुँच जाएगा। इस चीज़ को आपको यहाँ पे समझना होगा। तो कह रहा है कि दो हज़ार में बेचने पे, यानी कि यहाँ पे दो हज़ार में बेचना, बेचा जा रहा है, तो यहाँ पे कितने का, पाँच सौ का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ समझना हो, चार गुना का लाभ हो रहा है, यानी कि यहाँ पे देखिए चार गुना का लाभ हो रहा है, ठीक है। अब हानि आपकी भी तो एक गुना हानि भी तो हो रही, हमने वही तो बताया कि क्रय मूल्य और लाभ के जो का आपका क्रय मूल्य होगा, जो प्राइस होगा, परचेज प्राइस होगा जो, उससे क्या होगा, हानि हो रही है। तो ये देखिए, ये आपका हानि वाला राशि हो गया, ये परचेज प्राइस हो गया, ये हानि हो रही है। फिर यहाँ से लाभ हो रहा है, लाभ हो रहा है चार गुने का, तो एक ये बनेगा और चार का रेशियो ये बनेगा, तो वन is to four का रेशियो आपको हानि और लाभ में यहाँ पे बन, बनेगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे कितने की पाँच सौ का हो रहा है, तो ये डिफरेंस पाँच सौ का है, तो ये एक अनुपाते चार का बनेगा, तभी तो पाँच का जो होगा अंतर पाँच का पाँच सौ का है, तो ये एक अनुपाते चार होगा, एक अनुपाते चार होगा, ठीक है। अब ये पाँच सौ एक अनुपाते चार यानी कि सौ आपका सौ जो है हानि वाले में चला जाएगा और चार सौ किसमें चला जाएगा, लाभ वाले में चला जाएगा। यानी कि वस्तु पंद्रह सौ की है, पंद्रह सौ प्लस सौ, यानी कि जो वस्तु का क्रय मूल्य है वो कितना होगा, सोलह सौ होगा। सोलह सौ यानी कि परचेज प्राइस, क्रय मूल्य। अब यहाँ पे लाभ चार गुना हो रहा है तो आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। दो हज़ार रुपये हमारा यहाँ पे टोटल लाभ है, यानी कि दो हज़ार की वस्तु है जिसमें कि चार गुना का लाभ है, एक गुना की हानि है तो सौ, तो चार गुने का जो हमारा लाभ है उसको चार सौ आप घटा देंगे तो भी सोलह सौ, यानी कि दोनों तरफ से आप जो है परचेज प्राइस आप क्रॉस चेकिंग भी कर सकते हैं। यदि आपको ये लग रहा है गलत है तो भी आप इसको 400 को, यानी कि 2000 है तो चार गुना का लाभ हो रहा है तो ये हमारा 400 आया है, तो 2000 में से 400 घटा देंगे तो आपका जो है जो परचेज प्राइस है वो भी आपका आ जाएगा सोलह सौ रुपये। अब इसी प्रकार से हम और सवाल आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे एक और सवाल आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, 1200 में एक पंखा बेचने पे, ठीक है, हम चलिए सातवां सवाल देख लेते हैं। 1200 का एक पंखा बेचने पे, पहली वीडियो हमारे छः जो सवाल हुए थे तो ये हमारा सातवां होगा और ये आठवां होगा। कह रहा है कि 1200 में एक पंखा बेचने पे हानि होती है, 1200 में बेचने पे हानि होती है, 1400 बेचने पे पचास रुपए का अधिक लाभ होता है। अब देखिए यहाँ पे 1200 में आपने बेचा तो आपको हानि हुई, ठीक है। अब 1400 बेचने पे आपको पचास रुपए का अधिक, यानी कि देखिए कोई भी चीज़ होती है, आपको मान लीजिए कि आपने कितने की पचहत्तर रुपए में किसी वस्तु को बेचने पे आपको हानि हो रही है, ठीक है, तो वो पचहत्तर रुपये में हानि हो रही, तो हम ये कह रहे हैं कि ये वस्तु पचहत्तर रुपये बेचने पे आपका हानि हो रही है। तो ये क्या होगा कि अगर हम इसको देखें, इसको हम कुछ इस प्रकार से सोच समझ रहे हैं। कह रहा है कि कोई वस्तु बेचने पे, देखिए ये बारह सौ बेचने पे, यानी कि कोई वस्तु सौ रुपये बेचने पे हानि हो रही है, ठीक है, सौ रुपये बेचने में हानि हो रही है, और इससे ज़्यादा अगर कह दे कि कह दे कि डेढ़ सौ में बेचने पे तीन गुना का लाभ हो रहा है, दो गुना का लाभ हो रहा है, तीन सौ यानी कि डेढ़ सौ में बेचने पे दो गुना का लाभ हो रहा है। तो देखिए दो का डिफरेंस कितना हो गया, पचास हो गया, यानी कि पच्चीस पच्चीस पचास हो गया। तो यहाँ पे हानि जो हो रही है सौ में वो कितना होगी, सौ में जो हानि हो रही है वो भी तो एक होगी कम से कम। तो पच्चीस यानी कि पचहत्तर रुपये में बेचने पे किसी वस्तु में लॉस हो रहा है, इसको हमको पचहत्तर करना, पचहत्तर में किसी वस्तु को बेचने पे हमारा लॉस हो रहा है और डेढ़ सौ बेचने पे दो गुने का फ़ायदा हो रहा है, यानी कि सौ में जब आप कोई वस्तु खरीदेंगे तो आपका ये जो होगा कॉस्ट प्राइस हो जाएगा या परचेज प्राइस जिसे कह सकते हैं, पचहत्तर में हानि और डेढ़ सौ में लाभ। अब देखिए हम सवाल को अब आपके सामने समझ रहे हैं, सवाल को समझिएगा तो आपको आसानी होगी। चौदह सौ में बेचने पे क्या हो रहा है कि पचास रुपए का अधिक लाभ हो रहा है, दो सौ रुपये का गैप आ रहा है, यानी कि सौ का आपका लाभ होगा और सौ की हानि होगी। यही तो सवाल आपसे हमने ये समझाया कि यहाँ पे दो सौ बन रहा है तो यहाँ पे कह रहा है कि कितने का लाभ है कितने गुना हानि, यहाँ पे एक गुना हानि और एक गुना लाभ हो रहा है और एक गुना लाभ में पचास ज़्यादा लाभ हो रहा है, बस इतना कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे रेशियो क्या बनेगा, वन इस टू वन बनेगा, वन इस टू वन बनेगा, क्योंकि दो सौ का जो है क्या हो रहा है, दो सौ अधिक बेचने पे लाभ हानि दोनों कंपनसेट हो जा रही है और पचास रुपये क्या हो रहा है, अधिक फायदा हो रहा है। अब देखिए एक अनुपात एक कितना हो जाएगा, सौ इस टू सौ हो जाएगा, ठीक है। अब सौ इस टू सौ में कह रहा है सौ, इसका अगर इसको आप करते हैं, हैं तो अभी कह रहा है कि सौ इस टू वन सौ, इसमें क्या करें कि पचास का अधिक लाभ हो रहा है। भैया जो पचास का अधिक का लाभ होगा तो पच्चीस की हानि भी तो होगी, यही तो सवाल का मतलब है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पच्चीस यहाँ पे माइनस होगा और यहाँ पे देखिए जो आपका लागत होगी, जैसे कि हम इस सवाल को समझ रहे हैं। अब सवाल देखिए क्या कहा है कि 200 में अधिक बेचने पे, 200 अधिक बेचने पे 50 रुपए का क्या हो रहा है कि इसे अधिक फायदा हो रहा है। 50 का अधिक यानी कि दोनों तो डेढ़ सौ होगा भाई, दोनों अगर जो रियल लाभ है आपका नो प्रॉफिट यानी कि एक गुना प्रॉफिट और एक गुना लॉस, ये तो डेढ़ ही सौ तो है, यही तो सवाल है। अब डेढ़ सौ का आप दो से भाग दे दीजिएगा तो ये पचहत्तर ना आएगा, यानी कि पचहत्तर रुपये यदि अधिक में बेचा जाता तो कॉस्ट, कॉस्ट प्रॉफिट होती और फिर उसमें पचहत्तर रुपये यानी कि जो प्राइस होती, परचेज प्राइस वो पचहत्तर रुपये अधिक, यानी कि बारह सौ में आप पचहत्तर रुपये जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, आपका परचेज प्राइस हो जाएगी। अब इसमें पचहत्तर रुपये अधिक और जोड़ देंगे तो ये आपका प्रॉफिट हो जाएगा, यानी कि तेरह सौ पचास ये प्रॉफिट हो रहा। अब यही तो कह रहे चौदह सौ में बेचने पे पचास रुपये का अधिक लाभ हो रहा है। भैया जो पचास रुपये का अधिक लाभ हो रहा है, ये सौ रुपये में जो कमी हो रही है उसको भी तो कंपनसेट करेगा। तो ये पचहत्तर हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, ये बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। यदि आप इसको इतना माथा पच्ची नहीं करना चाहते हैं तो ऐसे कर सकते हैं। भैया इसको 200 का सिंपल तरीके से आप समझना चाहते हैं तो 200 का लाभ, जब 200 अधिक में बेच रहा है तो इसे 50 का अधिक लाभ हो रहा है। 50 का अधिक लाभ हो रहा है, इसका मतलब इसको कि 50 का अधिक तो यानी कि 150 का इसका 150 में जब ये बेचेगा तो इसको वो एक गुना का प्रॉफिट होगा और एक गुना का क्या डेढ़ सौ में बेचने पे एक गुना का प्रॉफिट और एक गुना का लॉस आ जाएगा, यानी कि टोटल गैप दो होगा। पचहत्तर रुपये यदि अधिक बारह सौ को अगर पचहत्तर जोड़ देंगे तो इसका प्रॉफिट हो जाएगा, यानी कि परचेज प्राइस हो जाएगा, और फिर पचहत्तर जोड़ देंगे तो इसका लाभ हो जाएगा, यानी कि तेरह सौ पचास रुपये। और यही तेरह सौ पचास में पचास रुपये अधिक कमा रहा है, यही सवाल आपका है। तो आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं और इस प्रकार से भी, जैसा कि हम कर रहे हैं इस प्रकार से भी आप इसको कर सकते हैं। तो देखिए पचहत्तर यानी कि ये क्या हो जाएगा कि ये इसका जो है यहाँ पे यदि इतने को और बेचेगा पचहत्तर रुपये, यानी कि बारह सौ पचहत्तर रुपये अगर बेचेगा, ये प्लस होगा ये माइनस होगा। बारह सौ पचहत्तर रुपये में यदि वो सामान बेचेगा बारह सौ प्लस पचहत्तर, तो उसको नो प्रॉफिट, यानी कि सवाल क्या पूछा है कि उसका क्रय मूल्य है, तो ये आपका परचेज प्राइस है। और इसी प्रकार से यदि आप चौदह सौ में एक सौ पच्चीस माइनस कर देंगे तो भी ये बारह सौ पचहत्तर रुपये क्या हो जाएगा, का परचेज प्राइस हो जाएगा। दोनों तरीके से आप निकाल सकते हैं, दोनों तरीका है आपके लिए। जैसा हमने अभी आपको बताया वो भी तरीका, अगर वो आपको सरल लगता है उसको करिए। यदि इसको आप समझ जाएंगे तो आपका समय काफ़ी बच जाएगा, उससे भी आप दिमाग में फटाफट दौड़ा के आप काम कर सकते हैं, उसमें आपको पेन उठाने की फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए हम नौवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं आज का। एक विद्यार्थी सॉरी पंद्रह सौ रुपये में फ़ोन बेचने पे जितने की हानि होती है, उन्नीस सौ बेचने पे दस रुपये का अधिक लाभ होता है। फिर वही सवाल है, पंद्रह सौ में बेचने पे क्या कह रहा है कि ये हानि होती है, उन्नीस सौ बेचने पे उसे दस रुपये का अधिक लाभ होता है, यही सवाल कह रहा है। तो चार सौ है यहाँ पे, फिर यहाँ पे अधिक लाभ गुना में लाभ नहीं दिया है तो ये वन इस टू वन का रेशियो निकलेगा, वन इस टू वन का रेशियो निकलेगा, यानी कि अब इसको हम नीचे यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं।
यानी कि 200 और 200, ठीक है। अब दस रुपये का कह रहा है कि दस रुपये का अधिक लाभ कमाता है, तो इसमें पाँच आप घटा देंगे, पाँच जोड़ देंगे, two hundred five, sorry one ninety five, two hundred five, यानी कि जब आप यहाँ पे पंद्रह सौ में क्या कर देंगे, दो एक सौ पंचानवे जोड़ देंगे तो इसका जो है क्रय मूल्य आ जाएगा पंद्रह सौ प्लस वन नाइन्टी फाइव, यानी कि सोलह सौ पंचानवे परचेज प्राइस। और इसी प्रकार से आप उन्नीस सौ में आप दो सौ पाँच घटा देंगे तो ये आपका तो भी सोलह सौ पंचानवे आपका परचेज प्राइस आ जाए। दूसरे तरीके से आपको फिर निकालना हो तो आप देख सकते हैं उन्नीस सौ का हुआ है दस का, यानी कि उन्नीस चार सौ का अंतर आ रहा है। चार सौ में आप क्या करेंगे, दस घटा देंगे, तीन सौ नब्बे आ जाएगा। तीन सौ नब्बे को अगर आप दो से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा आपका कितना, एक सौ पंचानवे आ जाएगा। एक सौ पंचानवे यदि आप जोड़ दे रहे हैं किसमें, एक सौ पंचानवे रुपये पंद्रह सौ में जोड़ देंगे सोलह सौ पंचानवे रुपये, और दस रुपये का वहाँ अधिक लाभ लेता है, यानी कि उन्नीस सौ में आप क्या करेंगे, माइनस एक सौ पंचानवे और दस का अधिक लाभ हो रहा है, इसको जोड़ देंगे तो भी आपका कितना आ जाएगा, सोलह सौ पंचानवे परचेज प्राइस। दोनों तरीके से आप निकाल सकते हैं। मेरे हिसाब से तो ये तरीका आप लगाइए, ज़्यादा सटीक रहेगा। जो दूसरा तरीका हम बता रहे हैं कि फटाक से जितना है उसको आप जो गैप है उसमें से आप फटाक से घटा दीजिए और दो से भाग दीजिए, यानी कि चार सौ का आपका जो टोटल डिफरेंट है उसको आप क्या कर सकते हैं, जो टोटल डिफरेंस है उसको, जैसे कि चार सौ का डिफरेंस है उसमें से दस रुपये का अभी प्रॉफिट है यहाँ पे, तो इसको आप क्या कर सकते हैं, तीन सौ पंचानवे कर दीजिए, तीन सौ नब्बे कर दीजिएगा और दो से भाग दीजिएगा तो एक सौ पंचानवे यदि आप उसमें से घटा जोड़ देंगे और दस जोड़ के एक दो सौ पाँच जोड़ देंगे तो आप घटा देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से है। तो अब हम दसवां प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दसवां प्रश्न आपका क्या कह रहा है, एक विद्यार्थी को किसी संख्या से पाँच से गुणा करने के लिए कहा गया, उसने गलती से पाँच से भाग दे दिया। अब वो संख्या मान लीजिए कि कोई सौ है, इसमें कहा गया कि आप पाँच से गुणा कर दीजिए, ये पाँच सौ हो जाएगा। लेकिन क्या किया कि उसने क्या करे, पाँच से भाग दे दिए, उस संख्या में जो सौ है उसको पाँच से भाग दे दिया, यानी कि इसको ट्वेंटी कर दिया, ठीक है, ट्वेंटी कर दिया। अब पाँच सौ की जगह जो है, जो संख्या बीस बची वो तो टोटल गैप कितना हो गया, फोर एट्टी का। पाँच सौ में से आप बीस घटाएंगे तो कितने का गैप हुआ आपका, गैप कितना हुआ, फोर एट्टी का हुआ।
फोर एट्टी का आपका क्या हुआ, गैप हो गया, ठीक है। अब फोर एट्टी का गैप जो हुआ वो कितने में, पाँच सौ होना चाहिए आपकी संख्या, आपकी संख्या 500 होनी चाहिए, लेकिन वो कितना हो गई, 480 का अंतर आ गया, कितने पे, 500 पे आ गया। नौ पना पैंतालीस, पाँच छक्का तीस, छियानवे परसेंट का जो है अंतर आया। यही सवाल पूछ रहा है कि कितने का परिवर्तन हुआ, तो छियानवे प्रतिशत का। भाई उसे पाँच से गुणा करना था, सौ मान लीजिए संख्या हमने मान ली, पाँच से गुणा करना था, लेकिन उसने पाँच से क्या कर दिया, भाग दिया, यानी कि जो संख्या पाँच सौ होनी थी वो बीस बची। बीस बची का मतलब आपका चार सौ अस्सी कम हो गया। चार सौ अस्सी कम कितने में हुआ, पाँच सौ में हुआ, तो उसका परसेंटेज आप निकाल लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं कुछ अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर हम बढ़ते हैं ग्यारह की ओर। कह रहा है छियालीस सौ में बेचने पे पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता है, क्रय मूल्य बताइए। इस सवाल को आप कैसे करेंगे, दो तरीके हैं आपको सवाल करने के लिए। छियालीस सौ में पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमा रहा है। हमने जब पहले शुरुआत की हमारी परसेंटेज की वीडियो होगी, देखी होगी आपने, तो हमने बताया था कि आपको एक बटा सौ, सौ प्रतिशत, एक बटा दो, पचास प्रतिशत, इस प्रकार से हमने आपको तीस तक बताया था। आपने नहीं देखी हो तो उसको देख लीजिए। अब कह रहा है कि पाँच पंद्रह प्रतिशत की कमी, पंद्रह प्रतिशत बराबर कितना होता है, इसको आप करेंगे तो ये तीन बटा बीस ही तो होगा, यही तो हम कह रहे हैं। अब आपको यदि यह पता है कि पंद्रह प्रतिशत बराबर तीन बटे बीस होता है, अब वृद्धि हुई है यानी कि लाभ कमाया है, कह रहे हैं कि लाभ होता है यानी कि वृद्धि हुई है, इस प्राइस में जो है वृद्धि हुई है कितना, पंद्रह प्रतिशत की। तो वृद्धि का मतलब क्या होता है, हमने बताया है कि ऊपर वाले में क्या करिए कि ऊपर वाले को नीचे वाले में जोड़ दीजिए तो तीन बटा तेईस हो जाएगा ये, ठीक है। यही तो हम कह रहे हैं कि ये कितना हो जाता है, तीन बटा तेईस हो जाएगा। अब तीन बटे बीस की कमी, वृद्धि को तीन बटा तेईस की कमी दूर करेगी, यही तो है हमारा सवाल। तेईस दुनाई छियालीस, और क्या कह रहा है कि छियालीस पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता है तो क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। हाँ, क्रय मूल्य आपसे ज्ञात करने के लिए कह रहा है।
अब क्रय मूल्य यानी कि ये छः सौ रुपये इनका क्या हो गया, लाभ हो गया, छः सौ का इनको लाभ हो गया। अब ये कितना, छियालीस सौ में जब आप छः सौ घटा देंगे तो चार हज़ार इनका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा, यानी कि परचेज प्राइस। अब इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, दूसरा मेथड भी आप अपना सकते हैं। कह रहा है कि छियालीस सौ रुपये ने ये पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाए हैं, यानी कि पंद्रह प्रतिशत का इसमें लाभ जुड़ा है। तो आप क्या पढ़ते हुए आए हैं कि ये भैया लाभ इसमें जुड़ा है, यानी कि ये एक सौ पंद्रह प्रतिशत अधिक, पंद्रह प्रतिशत अधिक है, यानी कि छियालीस सौ जो है एक सौ पंद्रह प्रतिशत है, तो सौ प्रतिशत बताइए, क्रय मूल्य वही तो होगा। तो इसको आप गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, सौ चौको चार और पंद्रह चौको साठ, यानी कि चार सौ चालीस होगा, और चालीस में सौ का गुणा करेंगे तो ये चार हज़ार आ जाएगा। देखिए दोनों तरीके से आप निकाल सकते हैं, दोनों तरीका आपके लिए बेहतर है, कोई भी तरीका आपका समय दोनों बचाएंगे आपके लिए। चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीस रुपये का छाता बेचने पे बीस प्रतिशत का लाभ हो। हम इसमें से कुछ रफ कर रहे हैं जिससे कि आपको समझ में आ जाए चीज़ें। हाँ, तीस रुपये का छाता बेचने पे बीस रुपये का लाभ होता है, सत्ताईस रुपये में बेचने पे लाभ प्रतिशत बताइए। ठीक है, अब कोई छाता कह रहा है कि तीस रुपये का है, हमारा ये होगा ग्यारहवां सवाल, बारहवां सवाल हो गई है। ठीक है, अब कह रहे तीस रुपये का छाता बेचने पे बीस प्रतिशत का लाभ होता है। फिर हमने बताया आपको वो कि पिछले सवाल में हमने बताया था कि बीस प्रतिशत का लाभ का मतलब एक बटे पाँच का अधिक है, एक बटे पाँच की वृद्धि को एक बटे छः की कमी पूरा करती है। पाँच रुपये इनका अधिक मूल्य यहाँ पे अंकित है, यानी कि इनका पच्चीस रुपये प्राइस है। ठीक है, अब ये पच्चीस रुपये का की चीज़ को सत्ताईस में बेचते हैं। ठीक है, सत्ताईस में बेचते हैं, यानी कि दो बटा पच्चीस, यानी सत्ताईस में बेचने पर लाभ। आप दो रुपये का लाभ ये पच्चीस में कमा रहे हैं, तो इसका प्रतिशत बताना है, पच्चीस चौको सौ, चार दूनी आठ प्रतिशत।
आठ प्रतिशत आपका आंसर आएगा। और दूसरा तरीका क्या होगा इसी सवाल का, देखिए यहाँ पे कह रहा है कि तीस प्रतिशत, तीस रुपये में बेचने पे बीस प्रतिशत का लाभ होता है, यानी कि ये तीस रुपये एक सौ बीस प्रतिशत है, सौ प्रतिशत कितना होगा? जीरो से जीरो काट देंगे आप, ये कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। तो बारह दुनाई चौबीस, बारह पंचे साठ है, यानी कि ये पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, अब फिर से वही कहानी आ गई, पच्चीस रुपये यानी कि तीस में बेचते थे पच्चीस रुपये, तो अब सत्ताईस में बेचेंगे तो दो बटा पच्चीस गुणते सौ, चार दुनाई आठ प्रतिशत। तो कान चाहे इधर से पकड़िए, ये मेथड आपका ज़्यादा सरल है क्योंकि आप इसको मुजवानी निकाल सकते हैं। क्या कह रहा है कि तीस प्रतिशत की तीस रुपए में बेचने पे बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, एक बटे पाँच आपको बीस की वैल्यू एक बटे पाँच होती है, लाभ हो रहा है यानी कि अधिक में बेचा है तो एक वृद्धि एक बटे पाँच की वृद्धि एक बटे छः की कमी, छः पचा तीस हो जाएगा, यानी कि पाँच रुपए का के लाभ कमा रहा है उसमें, तो तीस में से जब आप पाँच घटा देंगे तो पच्चीस बचेगा। अब दो बटा पच्चीस आप कर देंगे तो आपका आंसर आसानी से आ जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं एक और सवाल की ओर, यानी कि तेरहवां सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। तेरहवां सवाल क्या है कि तिरसठ रुपए में एक वस्तु बेचने पे पाँच प्रतिशत का लाभ होता है, तो छाछठ रुपए में बेचने पे लाभ प्रतिशत बताइए। कह रहा है कि तिरसठ जो है बेचने पे पाँच प्रतिशत का लाभ होता है। पाँच प्रतिशत का मतलब हमने बताया है कि एक बटे बीस, एक बटे बीस की वृद्धि को एक बटे इक्कीस की कमी पूरा करेगी। पहली वीडियो देख लीजिए, पहली दूसरी तीसरी वीडियो, यदि आपको ये नहीं समझ में आ रहा है आप चुटकियों में लगाएंगे। तीन रुपये, तीन रुपये अधिक है यानी कि तिरसठ माइनस तीन बराबर साठ। अब छः रुपये क्या कह रहा है कि छः रुपये में बेच रहा है, छः रुपये लाभ कमा रहा है, दस प्रतिशत आपका आंसर। अब दूसरा तरीका इसका फिर से आप देखिए, कह रहा है कि तिरसठ रुपये में वस्तु एक सौ पाँच रुपये, एक सौ पाँच, पाँच प्रतिशत का लाभ होता है। तिरसठ की वस्तु है एक सौ पाँच का मतलब एक सौ पाँच प्रतिशत का मतलब एक सौ पाँच गुणते सौ, इसका मूल प्राइस कितना हो जाएगा, यही तो पूछ रहा है। ये इक्कीस हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा, इक्कीस त्याई तिरसठ, बीस त्याई साठ, फिर छः बटा साठ यानी कि छः अधिक। अब ये क्या कह रहा है कि छाछठ में बेचने पे यानी कि छः रुपये लाभ कमा रहा है, कितने पे, साठ रुपये पे गुणे सौ, तो फिर वही कहानी हो गई, एक दस प्रतिशत दस प्रतिशत का क्या हो जाएगा, इसे लाभ हो जाएगा। यही तो सवाल कह रहा है आपसे। तो ये हमारे कुल मिला के हमने यहाँ पे देखिए तेरह सवाल कर लिए हैं आज की इस वीडियो में। ये हमारे आपके लिए वीडियो रही। अगली वीडियो में हम फिर कुछ कॉन्सेप्ट लेके आएंगे। कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होने के बाद हम इस पर प्रैक्टिस सवाल करेंगे। तो ये रही वीडियो, इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में Profit and Loss की पार्ट टू में। तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।